Hello everyone, welcome to MsEducationTV. Haryana board में पढ़ने वाले बारहवीं क्लास के जितने भी स्टूडेंट हैं, एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में हम chemistry के वेरी वेरी important MCQ और ऑब्जेक्टिव यानी कि वन मार्क्स जो क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। ये जो क्वेश्चन है बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। यदि आपको किसी और सब्जेक्ट के भी MCQ या फिर ऑब्जेक्टिव वन मार्क्स के क्वेश्चन देखने हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के प्रीवियस ईयर के पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर, तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, इस वीडियो में आपको जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, what is tincture of iodine. तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू से three percent solution of iodine in alcohol water. Next question देखिए, what is hybridization of N I in N I C L four two minus. तो इसमें जो कौन सी हाइब्रिडाइजेशन होती है, एस पी थ्री। तो इसमें जो डी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following organic compound are formed by Wurtz reaction. तो कौन से कंपाउंड बनते हैं वुड्स रिएक्शन में, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाइड्रोकार्बन, जिसमें बी ऑप्शन है क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट है, glycogen is example of. Glycogen किसका एग्जाम्पल है, तो ये जो है फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा, पॉलीसेकेराइड इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, according to Hardy Schulze rule which of the following has highest flocculating power. तो इसका जो राइट आंसर आपको बताना है, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए एल थ्री पॉजिटिव, जिसमें ए ऑप्शन है क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट वन वर्ड के जो है आंसर हैं। फर्स्ट देखिए, what type of stoichiometric defect is shown by Z N S. इसमें आपको बताना है कि कौन सा जो है स्टाइक्यो स्टाइकियोमेट्रिक जो है डिफेक्ट दिखाता है जेड एन एस में। तो इसका जो राइट आंसर किया गया, Frenkel defect, F R E N K E L D E F E C T defect, Frenkel defect. Next question है, give structure of monomers unit of जो है नाइलॉन सिक्स। आपको नाइलॉन सिक्स की जो है इसके मोनोमर की स्ट्रक्चर आपको बतानी है। तो यहाँ पे मैं आपको इसकी स्ट्रक्चर दिखाता हूँ, ये आपको याद रखनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप ऊपर की तरफ तो लिख लेंगे एन एच, यहाँ पे जो है एच है, इस साइड आपका आ जाएगा सी, फिर डबल बॉन्ड ओ, फिर नीचे की तरफ सी एच टू, फिर इस साइड आपका आ जाएगा सी एच टू। इनकी काउंटिंग याद रखनी है, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, जितने यहाँ पे शो किए गए हैं उतने ही आपको जो है लिखने हैं। सी एच थ्री, इस साइड आपका आ जाएगा सी एच टू या फिर एच टू सी, और इसके बीच में जो है आपका एक और आएगा C H two. तो यहाँ पे आप इनको काउंट कर लेंगे कितने हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं one two three four five six और सेवन। तो ये टोटल आपको जो है याद रखनी है, टोटल कितने हैं सेवन। यहाँ से आप जो है इनके लाइनों से भी याद रख सकते हैं कितनी लाइनें हैं। तो ये जो है नाइलॉन सिक्स का जो है क्या है, ये जो है मोनोमर का स्ट्रक्चर है। इसको हम जो है कैप्रोलैक्टम भी बोलते हैं, C A P R O L A C T U M. Next question है what do you mean, mean by peptide, जो है पेप, जो पेप्टाइड लिंकेज, यानी कि आपको बताना है कि पेप्टाइड लिंकेज क्या होता है। तो इट इज़ लिंकेज या बॉन्ड, लिंकेज को जो है बॉन्ड भी बोलते हैं। इट इज़ लिंकेज या bond by which alpha amino acid are connected to each other in a protein, यानी कि जो अल्फा अमीनो एसिड होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे के साथ, किसके अंदर, प्रोटीन के अंदर, उसी को हम जो है पेप्टाइड लिंकेज बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन एजियोट्रोपी, एजियोट्रोप मिक्सचर। आपको जो एजियोट्रोप मिक्सचर की जो डेफिनेशन बतानी है, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो है azeotropes are binary mixture having same composition in liquid and vapour phase and boil at constant temperature. दोबारा से बता देता हूँ मैं, एजियोट्रोप्स आर बाइनरी मिक्सचर, ये जो है बाइनरी मिक्सचर है हैविंग सेम कंपोजिशन, इसकी जो कंपोजिशन है वो सेम होती है किसमें, in liquid and vapour phase, vapour जो है लिक्विड और वेपर दोनों फेजों में, and boil at constant temperature, और जो है बॉयल हो जाते हैं कांस्टेंट टेम्परेचर के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राइट द जो है ये आपको बताना है कि write the next equation of the following cell. यहाँ पे एक सेल दे रखी है, इसको आपको नेक्स्ट इक्वेशन बतानी है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, इसको आपको याद रखना है, E is equal to E, ऊपर जो यहाँ पे आपको छोटी सी जीरो लगानी है, फिर minus zero point zero five nine divide में आपको लिखना है टू, और आगे आपको लिखना है लॉग, यहाँ पे ब्रेक जो हुआ इसमें जो है एस एन एस एन और इसकी जो है टू प्लस टू प्लस, इसको जो है अलग से लिख लेंगे और नीचे आ जाएगा ये आपके आपका एच प्लस और इसकी पावर कितनी हो जाएगी यहाँ पे टू। तो इस तरीके जो नेक्स्ट इक्वेशन है यहाँ पे जो दे रखी है इसकी, यानी कि E zero minus zero point zero five nine divide में two log S N two positive और नीचे आ जाएगा आपका एच पॉजिटिव और इसकी पावर दो। नेक्स्ट देखिए, identify the reaction order from which the following rate of constant. यहाँ पे आपको जो है रिएक्शन बतानी किस ऑर्डर की है, तो ये जो है सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है, second S C C O N D, second order. Next write the reaction of C L two with water. आपको सी एल टू की जो है वाटर के साथ रिएक्शन बतानी है, तो इसकी दो रिएक्शन होती है, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे फर्स्ट देखिए, अगर आप करते हैं सी एल की जो है डायरेक्ट वाटर के साथ रिएक्शन करते हैं, यानी कि एच टू ओ के साथ, तो यहाँ पे जो रिएक्शन बनेगी आपकी टू एच सी एल प्लस में ओ, एक तो आपकी ये बन जाएगी यानी कि C L plus H two O, आगे क्या बनेगा आपका two H C L plus में ओ। एक रिएक्शन और बता देता हूँ मैं, दूसरी वो भी आप जो है इसको भी अगर एग्जाम में आ जाता है तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे to C L two plus में टू एच टू ओ और आगे क्या बनेगा ये आपको बता देता हूँ, four H C L plus में ओ टू। ये सेकंड रिएक्शन है। अगर आप जो है इस तरीके से भी जो है आप अगर आप लिखते हैं तो ये भी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट देखिए, next write I U P C name of P O two N C six H four फिर डैश है ओ सी एच थ्री। इसका आपको जो है I U P C name लिखना है, तो इसका आई यू पी सी नेम होगा फोर नाइट्रो एनिसोल, यानी कि पहले आपको लिखना है चार, फिर लिखना है नाइट्रो एनी जो है nitro anisole, N I T R O A N I S O L E, four nitro anisole. Next देखिए, draw the structure of cyclopropane propanone oxime. इसका आपको जो है स्ट्रक्चर बनानी है, तो इस तरीके से आपको स्ट्रक्चर याद रखनी है। इस तरीके से यहाँ पे आपको इस तरीके का जो है ये बनाना है ट्रायंगल टाइप से। फिर उसके आगे जो है यहाँ पे इक्वल टू यानी कि जो है डब बॉन्ड टाइप से आपको रिप्रेजेंट करना है। आपको इक्वल टू का साइन दिखेगा ये, लेकिन ये जो है क्या होता है बॉन्ड, डबल बॉन्ड। इस तरीके से जो है ये स्ट्रक्चर होती है किसकी, साइक्लोप्रोपेन जो है ऑक्सियम की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर से जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आप सबसे फर्स्ट है, which of the following noble gas is used for advertisement display. इसमें आपको बतानी कौन सी जो नोबल गैस है एडवर्टाइजमेंट डिस्प्ले के लिए यूज करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, N E, N E, B option क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is the most acidic, सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है। तो इसमें जो फर्स्ट है ये क्या है, सबसे ज़्यादा एसिडिक है। इसमें ऊपर तो सी ओ एच है, नीचे आ जाएगा आपका एन ओ टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, molal evolution constant is also called, जो है मोलल जो इवोल्यूशन जो है इवोल्यूशन कांस्टेंट होता है, एलिवेशन कांस्टेंट होता है, इसको हम और क्या बोलते हैं, इसका आपको बताना है। तो इसको हम बोलते हैं ebullioscopic constant, ebullioscopic constant. Next देखिए, example of semi synthetic polymer, आपको जो है सेमी सिंथेटिक पॉलीमर का जो एग्जाम्पल बताना है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेलुलोज नाइट्रेट, ए ऑप्शन क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, C S three C S two O H और इसकी रिएक्शन करवा रखी है, तो आपको जो है आगे एक्स मिल रहा है, तो इसमें एक्स की जगह क्या आएगा ये आपको बताना है कि यहाँ पे जो एक्स आपको दिख रहा होगा इसकी जगह क्या आएगा। तो जब यहाँ पे हम रिएक्शन करवाते हैं तो इसमें जो है रिएक्शन का जो है आगे प्रोडक्ट बनता है सी टू एच फाइव ओ फिर dash C two H five. तो इसमें जो बी ऑप्शन है क्या आ जाएगा अपना राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको जो है वन वर्ड्स में या फिर जो है टू वर्ड सेंटेंस या फिर सेंटेंस में जो आंसर देना है। Name two metal which are extract electrolytical. आपको जो है दो मेटल के नाम बताने हैं जो क्या हैं, एक्सट्रैक्टेड हैं इलेक्ट्रोलिटिकली। तो इसमें आपको आंसर जो है बहुत सारे मैं आपको बताता हूँ, जैसे C U, A G, N I, Z N, A L. तो इसमें से आप कोई भी दो लिख सकते हैं। ये चीज़ें दोबारा से बताता हूँ आपको, C U, A G, N I, Z N, A L, यानी कि एल्यूमिनियम, जिंक, निकल, कौन सा भी जो आप इनमें से लिख सकते हैं। नेक्स्ट है what are complex reaction. Complex reaction क्या होती है? तो when a sequence of elementary reaction give as the product the reaction are called complex reaction. यानी कि जब when a sequence of elementary reaction give as the product the reaction are called complex reaction. Next question है why is use of aspartame limited to cold food and drink. तो this is because aspartame is unstable at cooking temperature and decomposes. यहाँ पे बोला गया है कि जो एस्पेरेंट जो होते हैं लिमिट जो कोल्ड जो है, यहाँ पे बोला गया है कि जो है एस्पार्टम का प्रयोग केवल ठंडे खाद्य व पेय पदार्थों तक ही सीमित क्यों है? क्योंकि क्या होता है जो, जो है एस्पार्टम क्या होता है, अनस्टेबल होता है, जो कुकिंग टेम्परेचर या फिर जो है वो डिकम्पोज हो जाता है। तो this is because aspartame is unstable at cooking temperature and decomposes. Next है what are reducing sugar. What are reducing sugar क्या होती हैं? तो the sugar which can reduce Tollens reaction, sorry जो है टोलेंस रिएजेंट और Fehling solution are called reducing agent जो है sugar. The sugar which are reduce Tollens जो है reagent, T O double L E N S reagent, R E A G N T reagent, या फिर और दूसरा क्या है Fehling solution, F E H L I N G Fehling solution are called reducing sugars. Next देखिए, नेक्स्ट है name the disease caused by the deficiency of vitamin K. Vitamin K की जो कमी है इसके कारण कौन सा रोग होता है? कंट्रोल ब्लड क्लोटिंग टाइम, यानी कि खून का जो धब्बा जमता है उसमें जो है टाइम लगता है, इस वजह से ये बीमारी होती है। What do you mean by doping? Doping किसको बोलते हैं? तो deliberately addition of impurity to semiconductor to increase the conductivity is called doping. यानी कि जो सेमीकंडक्टर होते हैं उनके अंदर जो इम्प्योरिटी मिलाई जाती हैं जिसकी वजह से जो कंडक्टिविटी होती है सेमीकंडक्टर की वो बढ़ जाती है, उसी को डोपिंग बोलते हैं। यानी कि deliberately addition of impurities to a semiconductor to increase its conductivity is called doping. Next है डिफाइन कोगुलेशन। कोगुलेशन क्या है, इसको डिफाइन करना है। तो the process of settling of colloidal particle is called जो है कोगुलेशन। यानी कि प्रो-, वो प्रोसेस को बोलते हैं जिसमें जो पार्टिकल होते हैं, कोलोइडल पार्टिकल होते हैं, वो सेटल हो जाते हैं कहाँ पे, नीचे, उसी को हम जो है कोगुलेशन बोलते हैं।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है write I U P C name of K four M N C N six. इसमें आपको आई यू पी सी नेम बताना है। तो इसका आई यू पी सी नेम हो जाएगा पोटासियम हेक्सा जो है साइनमो मैग्ने जो है मैंगनेट सेकंड। स्पेलिंग मैं आपको बताता हूँ, P O T A double S I M potassium, H E S A hexa, C Y A N O cyano, M A N G A N A T E, और फिर लास्ट में इसके ब्रैकेट में हम क्या लिख लेंगे, सेकंड। नेक्स्ट देखिए, give the example of beta elimination reaction of alkyl halides. इसमें जो है आपको क्या बताना है, एक एग्जाम्पल देना है बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन का, एल्काइल किसका, एल्काइल हैलाइड्स। तो यहाँ पे मैं आपको रिएक्शन लिख लिख देता हूँ, ये आपको याद रखनी है। सी एच, दोबारा से बताता हूँ, यहाँ पे आप सी एच थ्री, फिर सी एच, नीचे की तरफ भी जो है यहाँ पे एक एच, सी एच टू, नीचे की तरफ एक्स, यहाँ पे जो है रिएक्शन ओ एच माइनस, नीचे यहाँ पे जो है ए एल सी, और जो रिएक्शन बनेगी आपकी ये बनेगी C H three C S three C H, फिर double bond C H two. ये रिएक्शन आपको याद करनी है, C H three C H, फिर नीचे की तरफ एच, फिर सी एच टू, फिर नीचे की तरफ एक्स, फिर यहाँ पे जो है इसमें ओ एच माइनस, नीचे ए एल सी, फिर नीचे यहाँ पे बन जाएगा C H three C H double bond C H two. तो ये किसका एग्जाम्पल है, ये बीटा एलिमिनेशन का है, ये किसमें, अल्कलाइन जो है एल्काइल हैलाइड में, सॉरी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ये रिएक्शन आपको याद रखनी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है what is tear gas chemically. जो टीयर गैस क्या है केमिकली आपको बतानी है। तो इसका जो राइट आंसर आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पे आप देखिए, तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, C C L three N O two. तो इसमें ये ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is reaction between C O N S three five C L S O four and C O N S three five S O four C L. तो इसमें जो कौन सी रिएक्शन है ये आपको बतानी है। तो इसमें कौन सी रिएक्शन है, आयोनाइजेशन आयो जो है आइसोमर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in the preparation of alkyl halide from alcohol which of the following reagent is prepared. तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा आपका S O two C L two. तो इसमें जो डी ऑप्शन है क्या होगा अपना राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे रिएक्शन दे रखी है, जब इसमें रिएक्शन करवाते हैं तो कौन सी रिएक्शन बनती है, तो इसमें C H two C H two जो फर्स्ट रिएक्शन ये क्या हो जाएगी, राइट। नेक्स्ट है which of the following amino acid is not not optically active. इसमें जो है कौन सा अमीनो एसिड जो है ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, तो इसमें जो है ग्लाइसिन, जो बी ऑप्शन है क्या हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन। यहाँ पे जो है कंप्लीट रिएक्शन दे रखी है, इसको आपको कंप्लीट जो है कंप्लीट करना है, इसको पूरा करना है। तो इसमें यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये जो रिएक्शन है ये आप याद रख लेना। आगे क्या बनती है रिएक्शन वो मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूँ। ये तो यहाँ पे आपका दे रखा है, आगे की तरफ जो बनेगा वो यहाँ पे मैं आपको साइड में जो है बना के दिखा देता हूँ, ये आपको याद रखनी है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए सी एच थ्री, नीचे की तरफ सी एच थ्री, फिर यहाँ पे double bond N C H two, फिर यहाँ पे single bond C H three. तो इस तरीके से आगे जो है यहाँ पे बनेगी, तो ये आपको याद रखनी है। सबसे पहले यहाँ पे बेंजीन, फिर सी, फिर सी एच थ्री नीचे की तरफ, फिर double bond N C H two, फिर यहाँ पे C H three. Next question है व्हाट आर एलिमेंट्री रिएक्शन. तो एलिमेंट्री रिएक्शन क्या है, तो the reaction which takes place in one step are called elementary reaction. जो रिएक्शन एक ही स्टेप में हो जाती हैं उसी को क्या बोलते हैं हम, elementary reaction. Next, what type of semiconductor is created when G E is doped with I N, यानी कि किस टाइप का जो सेमीकंडक्टर बनेगा यदि जी ई को डोप्ड करते हैं आई एन के साथ, तो ये पी टाइप का सेमी जो है कंडक्टर बनेगा, पी टाइप का, पी टाइप। नेक्स्ट देखिए, write the expression of relative lowering, relative lowering in vapour pressure. आपको एक्सप्रेशन लिखनी है तो ये एक्सप्रेशन आप याद रख लेना। यहाँ पे पी ऊपर की तरफ जीरो माइनस पी डिवाइड में पी जीरो, आगे क्या बनेगा आपका एक्स टू, तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, व्हाट इज जो है सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन, ये क्या होता है ये आपको बताना है। तो a method by which iron is protected from rusting by covering it with a layer of metal more active than iron. तो इसी को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे जो है आपको बोलते हैं सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन क्या होता है। तो ए मेथड बाय विच, एक मेथड उस तरीके को बोलते हैं by which iron is protected, जिसमें आयरन को हम बचाते हैं, लोहे को बचाते हैं, किससे, फ्रॉम रस्टिंग, उसको जंग लगने से, किसके हेल्प से, by covering it with a layer of a metal more than active than iron. यानी कि एक जो है लोहे के ऊपर जो है उसको लोहे को जंग से बचाने के लिए उसके ऊपर एक कोटिंग की जाती है और उस मेटल की कोटिंग की जाती है जो उससे भी ज़्यादा क्या होगी, एक्टिव होगी।
नेक्स्ट देखिए एक्सपेंड सी एम सी, आपको इसकी फुल फॉर्म बतानी है। तो इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी critical micelle concentration, C R I T I C L Christie जो है critical, M I C E double L E micelle, C O N C E N T R A T I O N concentration. Next है what are the main constituents of Dettol. तो इसमें कौन सा जो मेन कंस्टिट्यूएंट है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है the main constituent of Dettol are chloro जो है xylenol and terpineol in suitable solvent. दोबारा से मैं बताता हूँ, the main constituents of Dettol are C H L O R O X Y L E L E N O L and जो है जो है terpineol T E R P I N E O L E in suitable solvent. Next है what are monomers unit of glyptal. इसमें आपको बताना जो है ग्लिप्टल में कौन सा जो है मोनोमर यूनिट है, तो इसमें जो है इथिलीन ग्लाइकोल एंड फेथेनिल फेथेलिक एसिड। इसमें जो दोनों ऑप्शन क्या हो जाएगा अपने जो है दोनों आंसर सही हैं। दोबारा से मैं आपको बता देता हूँ, E T H Y L E N ethylene, G L Y C O L glycol and P H T H L I की phthalic acid. Next है what type of linkage is there in amylopectin pectin, यानी कि अमाइलोपेक्टिन में जो है वे किस टाइप की जो लिंकेज है ये आपको बतानी है। तो इसमें जो लिंकेज होती है होती है C one C four and दूसरी होगी यहाँ पे आपकी सी वन सी सिक्स। तो इसमें जो है दोनों जो है बिल्कुल सही हैं, दोनों क्या है ग्लाइकोसे जो है ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। तो इसमें जो आंसर क्या होगा सी वन एच फोर, दूसरा है सी वन सी सिक्स और क्या होगा G L Y C O S I D I C linkage, gly जो है ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Williamson synthesis is use to prepare, तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो is used for prepare ether, जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the IUPAC name of the compound. इसमें आपको आईयूपीसी नेम बताना है। तो इसका आईयूपीसी नेम होगा टू मिथाइल साइक्लोहेक्सोन ओन, हेक्सोनोन। तो स्पेलिंग मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको लिखना है टू, फिर यहाँ पे लगाना है dash, methyl M E T H Y L methyl, फिर space C Y C L O cyclo H E X O N hexone, फिर O N E O N E hexone one, यानी कि H E X O N O N E. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे write the IUPAC name of the coordinate compound. यहाँ पे कोऑर्डिनेट कंपाउंड दे रखा है, इसका आपको आईयूपीसी नेम बताना है। तो इसका हो जाएगा ट्राई एमिन एमाइन Bromi bromido chlorido iod iodido chromium three. Spelling में आपको बताता हूँ, T R I tri A double M I N E amine tri amine, bromide B R O M I D O bromido chlori chlorido C H L O R I D O chlorido, फिर space I O D I D O I I O D O do chromium C H R O M I U M chromium, फिर लास्ट में यहाँ पे आपको है क्या लिखना है थ्री। नेक्स्ट देखिए, a catalyst increase the rate of reaction then what will be the effect on the rate of constant. एक कैटालिस्ट जो है रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देता है, तो रेट ऑफ कांस्टेंट पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तो not changed. In of in the following in following chelating ligand is, इसमें आपको जो लीजेंड बताना है क्या होगा, लिगेंड यानी कि लीजेंड बताना है, तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा आपका H two N C H two C H two C N H two, तो इसमें जो बी ऑप्शन है ये क्या आ जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे जो एक रिएक्शन दे रखी है आपको रिएक्शन कंप्लीट करनी है, रिएक्शन क्या होगी, तो इसमें जो राइट आंसर क्या आ जाएगा C six H five O H, फिर यहाँ पे कोमा सी एच थ्री आई, तो इसमें जो बी ऑप्शन है ये क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the rate constant of reaction is mole litre यानी कि इनवर्स, फिर सेकंड इनवर्स यानी कि per second, then order of the reaction is, यहाँ पे आपको जो है रिएक्शन का ऑर्डर बताना है, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन, तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा right. In the following compounds which has minimum boiling point, इसमें सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट किसका है, तो एच टू एस का। नेक्स्ट है which is the weakest acid in the following, यहाँ पे बहुत सारे जो हैं वो दे रखे हैं, इनमें से आपको बताना है कि सबसे वीकेस्ट एसिड कौन सा है, तो इसमें C S three C S three three C O सबसे क्या है weakest acid. What is the coordinate number of sorry coordination number of, यहाँ पे जो in the K three C R C two O H three coordinate compound, यहाँ पे जो आपको कोऑर्डिनेशन नंबर बताना है, तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा सिक्स। यहाँ पे आपको रिएक्शन दे रखी है, इस रिएक्शन को कंप्लीट करना है, यहाँ पर ए डैश ए डैश का मतलब क्या होगा ये आपको बताना है, तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, रिएक्शन जब करेंगे तो क्या बनेगा सी टू एच फाइव फिर होल टू फिर लास्ट में ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है S N two reaction will be fastest in, यहाँ पे आपको बताना एस एन टू ये जो रिएक्शन है फास्टेस्ट होगी किस में होगी, तो ये होगी आपकी C S three B R में, जो ए ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है which vitamin is soluble in water. इसमें आपको बताना है कौन सा जो विटामिन है सोल्यूबल है किसमें, वाटर में। तो विटामिन बी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, number of Faradays required to reduce one mole of M N O four minus into M N two positive, यानी कि नंबर ऑफ फेराडेज बतानी है। तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा, फाइव एफ, पहला ऑप्शन इसका right. Next identify the order of reaction from constant. यहाँ पे कांस्टेंट की वैल्यू दे रखी है, इसमें आपको बताना है कि reaction of order of reaction क्या होगी। तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unit of molar conductivity is. तो मोलर कंडक्टिविटी जो है इसके आपको यूनिट बतानी है क्या होगी। तो इसकी जो है फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा right, ohm inverse M two mole inverse. Next question देखिए, in the following which dibasic acid, इनमें से आपको बताना है कौन सा डायबेसिक एसिड है। तो H three P O three क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, in the following strongest acid, इसमें से आपको सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड बताना है कौन सा है। तो C six H five C O H C O O H सबसे क्या है, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है I U P C name of the compound. ये जो कंपाउंड दे रखा है इसमें आपको I U P C name बताना है, इसका I U P C name क्या होगा। तो इसका आई यू पी सी नेम होगा N ethyl N methyl ethane amine. तो मैं दोबारा से बता देता हूँ, सबसे पहले एन, फिर ethyl E T H Y E L N ethyl, फिर दोबारा से इथाइल लिख के फिर दोबारा क्या लिखना है, N methyl M E T H Y L methyl, फिर लास्ट में स्पेस दे के E T H A N ethane A M I N O amino, ethane amino. In the given alkyl halide which one has main max minimum sorry minimum boiling point. इसमें से आपको एल्काइल हैलाइड दे रखा है, इसमें किसका जो है मिनिमम आपको बताना है कि बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, C two H five F. तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है ये क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write the increasing of the strongest basicity of the following. इसको आपको जो है जो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना लिखना है बेसिसिटी के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले सबसे कम किसका है वो बता देता हूँ मैं। तो सबसे कम है C six H five N H two का। तो ये सबसे आपको फर्स्ट पे लिखना है, ये आएगा आपका फर्स्ट नंबर पे। उसके बाद आएगा C six H five C H two N H two, तो ये आपका आएगा सेकंड नंबर पे। थर्ड नंबर पे आएगा C two H five N H two, तो ये आएगा आपका थर्ड नंबर पे। और जो लास्ट नंबर पे है ये आपका फोर्थ नंबर पे। इसी ऑर्डर में आपको याद रखना है। सबसे पहले ये जो है ये फर्स्ट नंबर पे, ये सेकंड नंबर पे, ये थर्ड पे और ये लास्ट में आएगा। ये कौन सा ऑर्डर हो जाएगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर हो जाएगा, किसके अकॉर्डिंग, जो है बेसिसिटी के अकॉर्डिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे जो है आपको रिएक्शन बतानी है, जब रिएक्शन करते हैं तो आगे जो प्रोडक्ट मिलता है पी, ये क्या होगा? तो यहाँ पे जब रिएक्शन करवाएंगे तो ये आगे मिलेगा आपका C S three C S two N H two. Next है which base is present in R N A but not in D N A. कौन सा जो बेस है वो आर एन ए के अंदर होता है लेकिन डी एन ए के अंदर नहीं होता। तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा, यूरेसिल। जो ए ऑप्शन है क्या होगा अपना राइट, ए ऑप्शन क्या आ जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the vitamin responsible for the coagulation of the blood is. कौन सा विटामिन जो है रिस्पॉन्सिबल है कोगुलेशन ऑफ ब्लड के लिए? तो कौन सा है जो विटामिन के है, इसका क्या हो जाएगा right answer, vitamin K. Next question देखिए, for a reaction N two plus three S two, यहाँ पे जो रिएक्शन प्रोडक्ट बन गया two N S three, the rate of reaction with respect to N S three will be. तो इसमें जो कौन सा आपको बताना है रेट ऑफ रिएक्शन कौन सा सही है, तो इसमें जो सी ऑप्शन है plus one by two D N S three फिर डी टी, तो थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the half life period of a first order reaction is hundred second then rate constant will be. यदि half life period of first order जो रिएक्शन उसकी हंड्रेड सेकेंड है तो आपको बताना है कि जो रेट कांस्टेंट क्या होगा। तो जो रेट कांस्टेंट क्या हो जाएगा six point nine three ten raise to power minus three second. तो जिसमें ए ऑप्शन है क्या होगा बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट है the total number of atoms in a face centred cubic unit cell are. तो टोटल नंबर ऑफ एटम बताना है कि फेस सेंटर्ड जो क्यूबिक सेल होती है कितने होते हैं, तो इसमें होते हैं फोर। नेक्स्ट जो है ये रिएक्शन की, इस रिएक्शन का आपको नाम बताना है कि कौन सी रिएक्शन है, इसका रिएक्शन का नाम क्या होगा। तो इसका जो नाम होता है वुड्स फिटिंग रिएक्शन, जो डी ऑप्शन क्या होगा इसमें अपना बिल्कुल राइट। ये सभी रिएक्शन आपको पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। नेक्स्ट है जो है अमोर्फस सॉलिड इज, जो अमोर्फस सॉलिड है वो क्या है, तो ये सबसे पहले देखिए रबड़ भी है, प्लास्टिक भी है, ग्लास भी है, तो इसमें जो डी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट है मोनोमर ऑफ टेफ्लॉन इज, तो जो टेफ्लॉन है इसका मोनोमर आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा C F two double bond C F two. Next है in the following which is strongest acid, इसमें आपको बताना है कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है, तो इसमें C S three O H क्या हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in the following thermosetting polymer is, तो इसमें राइट आंसर बताना है, तो ये क्या हो जाएगा बेकेलाइट, ए ऑप्शन क्या होगा इसका right. Next arrange the following compounds in the order of increasing their boiling point. यहाँ पे आपको जो कंपाउंड है इनको बॉइलिंग पॉइंट के अकॉर्डिंग इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे पहले क्या आएगा, यहाँ पे आप देखिए C four H ten, C four H ten सबसे पहले पे आएगा, तो ये नंबर फर्स्ट पे आएगा। नेक्स्ट आएगा C two H five O, C two H five, ये सी वाला ऑप्शन ये सेकंड नंबर पे आएगा।
थर्ड पे आएगा सी थ्री एच सेवन, तो ये आपका थर्ड नंबर पे आएगा, और जो लास्ट वाला ये आपका आएगा फोर्थ नंबर पे। तो इसी ऑर्डर में आपको लिखना है। नेक्स्ट है एनिसोल, यहाँ पे आपको जो है रिएक्शन इसकी करवानी है। जब रिएक्शन करते हैं तो क्या आता है इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो जब रिएक्शन करवाएंगे तो इसमें जो है C six H five O H plus C S three I, ये प्रोडक्ट मिलेगा हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write the IUPAC name of compound. यहाँ पे कंपाउंड दे रखा है, इसका आपका यूपीसी नेम बताना है। तो इसका यूपीसी नेम क्या होगा, one chloro two phenylene phenyl ethane. Spelling मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले वन, फिर यहाँ पे वन के आगे chloro, C H L O R O chloro, फिर दोबारा से यहाँ पे डैश लगा के फिर टू, फिर आपका आ जाएगा phenyl P H E N Y L E ethane E T H A N E. Next question देखिए, in of the in the following strongest reducing agent, सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है, तो उसमें बी आई एस थ्री क्या है सबसे जो स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है half life period of first order reaction depends on. तो हाफ लाइफ पीरियड जो होती है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की किसके ऊपर डिपेंड करती है, तो ये rate of constant of reaction के ऊपर डिपेंड करती है। नेक्स्ट है in the following strongest acid, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है, तो H C L O four. Next देखिए, विच वन इज कलर्ड, इनमें से कौन सा कलर्ड है, तो इसमें जो है T I S two O six three positive क्या है, कलर्ड। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है isotonic solution are the solutions having same. तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या होता है, उनमें जो है सॉल्यूशन क्या होनी चाहिए, क्या चीज़ सेम होनी चाहिए, तो इसमें होनी चाहिए आपकी आइसोमोटिक प्रेशर जो है, sorry osmotic pressure, O S M O T I C osmotic pressure. Next देखिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the unit of rate constant of for first order reaction is. तो रेट कांस्टेंट क्या होती है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, तो ये होती है टाइम इनवर्स। नेक्स्ट देखिए, molarity sorry molality of pure water is, pure water के लिए मोलैलिटी क्या होगी, तो ये फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो इसमें डी ऑप्शन क्या होगा, राइट। नेक्स्ट है यहाँ पे आपको इसका यूपीसी नेम बताना है, इसका यूपीसी नेम क्या होगा, तो इसका यूपीसी नेम होता है four chlorobenzene sulphonic acid. Spelling मैं आपको बता देता हूँ दोबारा से, फोर फिर डैश लगा के chloro C H L O R O chloro B E N Z E N E benzene, फिर space sulphonic S U L P H O N I C sulphonic, फिर स्पेस एसिड।
नेक्स्ट यहाँ पे जो है जब रिएक्शन करवाते हैं इस पर तो इसमें आपको बताना है एच टू ओ के साथ क्या प्रोडक्ट मिलेगा, तो इसमें कौन सा प्रोडक्ट बनेगा। तो इसमें जो है फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सॉरी सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट, बेंजीन, फिर ऊपर C H O, right answer. Next question देखिए, which type of isomer isomerism present in, इन दोनों के अंदर कौन सा जो टाइप का आइसोमेरिज्म प्रेजेंट है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो है फर्स्ट ऑप्शन आयोनिक क्या हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, कंप्लीट्स द रिएक्शन, यहाँ पे जो रिएक्शन है इसको आपको कंप्लीट करना है। तो जब रिएक्शन करवाते हैं तो क्या मिलेगा ये आपको बताना है। तो यहाँ पे मैं रिएक्शन लिख देता हूँ। तो रिएक्शन बनेगी two C two H five I, फिर प्लस में आपका मिलेगा हमें वाटर एच टू ओ, यानी कि two C two H five I plus H two O. Next है arrange the following in order of increasing their acidic strength. आपको एसिडिक स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग इनको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो सबसे कम किसकी है, सबसे पहले उसको लिखेंगे। सबसे कम है C two H five O H की, यानी कि ये सबसे फर्स्ट नंबर पे आएगा बी वाला। फिर C S three O H A वाला सेकंड नंबर पे आएगा। फिर फिनोल जो है फिनोल ये आपका थर्ड नंबर पे आएगा। और जो लास्ट बच गया ये आपका पी नाइट्रो, ये नाइट्रोफिनोल ये फोर्थ नंबर पे आपका आएगा। इसी ऑर्डर में आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है in the following in which metal of the complex ion है जीरो ऑक्सीडेशन नंबर। तो कौन सा जो मेटल है ऑफ कॉम्प्लेक्स जो है इसमें कॉम्प्लेक्स आयन में क्या है, जीरो ऑक्सीडेशन नंबर है, तो इसमें आपको बताना है। तो इसमें जो है F E C O five ये क्या है, इसमें क्या है जीरो ऑक्सीडेशन नंबर। तो इसमें सी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट आंसर। यहाँ तक जो वीडियो है अगर आपको अच्छी लग रही है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। किसी और सब्जेक्ट के भी आपको आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू और ऑब्जेक्टिव वन मार्क्स के क्वेश्चन देखने हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको टेंथ और ट्वेल्थ के प्रीवियस ईयर के पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, number of tetrahedral voids in F C C unit cell is, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा एट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, mole fractions of an solute in 2.5 molal aqueous solution is, तो मोलल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट बताना इसको। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका zero point zero four three, B option right होगा। नेक्स्ट है करेक्ट एक्सप्रेशन फॉर जो है elevation in boiling point is, तो आपको करेक्ट एक्सप्रेशन बता बतानी है एलिवेशन जो है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तो इसमें कौन सा आंसर सही हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या होगा अपना बिल्कुल राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, conductance of an electrolytical sorry electrolytic solution depend on. तो कंडक्टेंस किसके ऊपर डिपेंड करती है? तो ये आपकी करती है नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, role of a catalyst is to changed. तो रोल ऑफ जो कैटालिस्ट है चेंज हो जाता है, तो किसके अकॉर्डिंग ये होता है? Activation energy of reaction. Next question है, unit of rate constant for a zero order reaction is. तो यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट बताना है जीरो ऑर्डर रिएक्शन में क्या होगी, तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा? A option, mole litre inverse second inverse. तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, common impurities present in bauxite ore. तो कॉमन इम्प्योरिटी जो प्रेजेंट होती है बॉक्साइट के अंदर वो आपको बतानी है। तो इसको जो राइट आंसर क्या आ जाएगा? F E two O three. जो सी ऑप्शन क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following element does not show जो है एलोट्रोफी। एलोट्रोपी तो कौन सा जो है एलिमेंट क्या नहीं शो करता, एलोट्रोपी शो नहीं करता, वो आपको बताना है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका? नाइट्रोजन। नेक्स्ट देखिए, which complex exhibits geometrical isomerism. तो विच कॉम्प्लेक्स जो है एग्जिबिट्स क्या करता है? ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो सी ऑप्शन है ये क्या होगा अपना right, P T C L two P C two H five three two. Next देखिए, the ease of dehydro जो dehydro halogenation of alkyl alkyl जो हैलाइड्स विद एल्कोहलिक जो है अल्कोहलिक के ओ एच इज. तो इसका मुझे राइट आंसर आपको बताना है। तो इसमें जो है थ्री डिग्री की तरफ ग्रेटर का साइन, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, तीन डिग्री सबसे बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which on heating with aqueous K O H produces acid acid जो है एल्डिहाइड। तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? C H three C H C L two. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which of the following is an three degree amino amine. तो इसमें जो आपको बताना है क्या राइट, कौन सा ऑप्शन इसका राइट होगा। तो इसके जो जो ए ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना राइट, ट्राई इथाइल एमिन, इसमें क्या हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट है which of the following exists as को जो है covalent crystal in solid state. तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? सिलिकॉन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, percentage of empty space in A B C C arrangement is, तो परसेंटेज ऑफ एम्प्टी स्पेस बताना है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा, 32%। नेक्स्ट देखिए, maximum amount of a solid solute that can be dissolved in given amount of liquid solvent does not depend upon, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, टेम्परेचर। जो बी ऑप्शन है क्या होगा अपना, सॉरी बी नहीं प्रेशर, तो इसमें जो है ए ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट, प्रेशर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, low concentration of O two in the blood of people living at high altitude is due to, तो low concentration of H two जो होती है ब्लड के अंदर, पीपल के अंदर जब हाई एल्टीट्यूड के ऊपर जाते हैं तो किस वजह से होता है ये, तो ये होता है लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। जैसे ऊपर ऊपर जाएंगे हम, ऊपर की तरफ जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो कम होता जाएगा। Next, the metal that can not be obtained by electrolysis of an aqueous solution of its salt is, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ए, ए ऑप्शन क्या होगा इसका right. Next, rust is a mixture of, जो रस्ट क्या होता है, रस्ट का मतलब जंग लगना, क्या है, किसका मिक्सचर है ये आपको बताना है। तो ये हो जाएगा F E two O three and F E O H three, B option क्या होगा इसका right. Next, the time requires for hundred percent completion of a zero order reaction, तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, T hundred percent equal to जो है A upon K. Next, which of the following is not an favourable condition of a physical जो है एडजॉर्प्शन, इसमें आपको बताना है कि नोट, नोट यहाँ पे नोट वर्ड यूज़ किया गया है, तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो इसका जो right answer none of these, तो इसमें डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट, यानी कि नन ऑफ दीज। नेक्स्ट है द परसेंटेज ऑफ अल्फा जो सॉरी पाइप जो है characters in a orbital form forming P P bonds in P four is, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा 75। नेक्स्ट है 1 degree alkyl halide would prefer to undergo, तो इसमें आपको राइट आंसर क्या हो जाएगा एस एन टू, ये ऑप्शन क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट है विच ऑफ द फॉलोइंग जो है रिएक्ट्स विद वाटर, यानी कि which of the following reacts with water, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो इसमें जो सी एल थ्री सी फिर डैश सी एच ओ, तो इसमें बी ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट है एसिड एन हाई जो है anhydrides on reaction with 1 degree amine gives, तो इसमें राइट आंसर आपको बताना है, तो इसमें ए ऑप्शन क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वथनांक यानी कि यूनिट ऑफ, यानी आपको बताना है unit of ebullioscopic constant is, आपको यूनिट बतानी है। तो इसमें क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या होगा इसका राइट, यानी कि के किलोग्राम मोल इनवर्स। नेक्स्ट है the quantity of charge required to obtain one mole of A L, यानी कि aluminium from A L two O three. तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा थ्री एफ, यानी कि three farad. Which of the statement is correct, इसमें से आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। तो इसमें जो आपकी देखेंगे तो इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ डाइल्यूट जो है N A O H gives S two at cathode and O two at anode. तो ये जो ऑप्शन है फर्स्ट क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट देखिए एरिहेनियस रिएक्शन जो है इक्वेशन इज रिप्रेजेंटेड बाय, तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड क्या हो जाएगा अपना ऑप्शन बिल्कुल राइट। नेक्स्ट देखिए which property of colloids is not dependent on the charge on colloidal particle, तो इसका जो राइट आंसर आपको बताना है तो ये क्या हो जाएगा टिंडल इफेक्ट। ये सभी आपको याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए maximum covalency of nitrogen is, तो कितनी हो सकती है, ये हो सकती है चार। तो इसमें जो सी ऑप्शन है क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए copper sulphate dissolves in excess of K C N two give, तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो ये क्या हो जाएगा first option C U C N four three minus, तो इसमें ये ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए alkyl halides are prepared from alcohol by treating with, तो इसमें राइट आंसर आपको बताना है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा H C L plus Z N C L two. Next question देखिए, नेक्स्ट है organic compound which show complete stereochemical inversion during S N two reaction, तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल सही, C S three C L. तो इसमें ए ऑप्शन क्या होगा अपना राइट, इसमें ए ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है molecular formula of ethers is, तो इसमें आपको बताना है कि जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है क्या होगा ईथर का। तो इसमें जो है तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, तो इसमें जो अपना है नीचे यहाँ पे आप चलेंगे जो इसमें सी ऑप्शन है यानी कि C N H two N plus two O, तो इसमें जो सी ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना राइट। तो इसमें सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मॉलिक्यूलर फार्मूला बताना है ईथर्स का। नेक्स्ट है हॉफमैन ब्रो जो है Hofmann bromamide डिग्रे डिग्रेडेशन रिएक्शन इन्वॉल्व्स, तो इसमें जो ए आर फिर यहाँ पे bond C O N S two, तो इसमें सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट।
नेक्स्ट है iodoform test is given by, तो आयोडो जो फॉर्म है टेस्ट किसके द्वारा गिवन है, तो ये जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा थ्री पेंटेनोन, तो इसमें जो बी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, graphite is a good conductor of electricity due to the presence of, तो जो ग्रेफाइट है गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, किस वजह से आपको बताना है, तो ये क्या है फ्री वैलेंस इलेक्ट्रॉन के कारण, बी ऑप्शन क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट है molarity of 900 gram of water is, तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा फिफ्टी एम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है next equation shown by the expression, तो नेक्स्ट जो इक्वेशन है किस तरीके से रिप्रेजेंट शो होती है, तो ये होती है आपकी जो सी ऑप्शन है क्या हो जाएगा राइट। इस तरीके से हम जो है नेक्स्ट इक्वेशन को जो है शो कर सकते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है for the given cell reaction, तो यहाँ पे जो है सेल रिएक्शन दे रखी है, तो इसमें कौन सी जो है रिएक्शन है, तो कौन सा किस पे होगा ये आपको बताना है। तो इसमें जो सी यू है ये क्या होगा एज कैथोड, इसको हम कैथोड की तरह जो यूज करेंगे, तो बी ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट है during decomposition of an activated complex, यानी कि during compose decomposition of activated complex, तो इसमें क्या हो जाएगा energy is always released, decomposition का मतलब निकलना, तो एनर्जी निकलती है हमेशा टूटना। Which one of the following has minimum gold number, तो किसके अंदर जो है कम से कम गोल्ड नंबर होते हैं, तो ये होता है गैलेटिन, ए ऑप्शन क्या इसका राइट। नेक्स्ट है in which of the following mineral A L is not present, तो कौन सा जो है which A L is not present किसमें नहीं होता आपको बताना है, तो ये फ्लोरो जो है जो है फ्लोर्स पर, जिसमें जो डी ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, I U P C name of the acetic acid is, आपको बताना आई यू पी सी नेम क्या हो जाएगा एसिटिक एसिड का, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका इथेनोइक एसिड, जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट है which metal carbonyl has the strongest C O bond, तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ये हो जाएगा M N C O six positive, जो ये ऑप्शन क्या होगा इसमें अपना राइट। नेक्स्ट है which of the following is the most acidic, इसमें सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है, तो ये है एम क्लोरोफिनॉल, जो डी ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, strong base can abstract an alpha hydrogen from, तो strong base can be abstracted from abstract from alpha hydrogen from, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है, तो क्या हो जाएगा कीटोन, ये ऑप्शन क्या होगा इसका राइट।
नेक्स्ट है which of the following is stored in liver of animal. तो which of the following is stored, तो liver of animal, liver animal के लीवर में जो है कौन सा क्या चीज़ स्टोर होती है, तो ये होती है आपकी ग्लाइकोजन। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। यहाँ तक जो अपनी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। मुझे Facebook-, Instagram- और Telegram- पे फॉलो करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। किसी और सब्जेक्ट के भी MCQ या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की वीडियो देखनी है, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन की जो वीडियो देखनी है, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के प्रीवियस ईयर के पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर, तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.